एक क्वेश्चन जो हर एक banking एस्पिरेंट के माइंड में होता है, which one is better, IBPS PO, RRB PO और SBI PO, तो कौन सा बेटर है इन एवरी एस्पेक्ट, आज के इस सेशन में हम समझेंगे, आपके माइंड में क्लैरिटी आ जाएगी। देखो, बेटर चाहे जो भी हो, एक बात को ध्यान रखना है, सारे एग्जाम्स देने हैं और सब कुछ क्लियर करना है। एक बार जब आप क्लियर कर लोगे ना, उसके बाद तो आपकी चॉइस है कि आप जो चाहो वो ज्वाइन करो। तो आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं which one is better, और अगर आपका तीनों में सिलेक्शन हो जाता है तो आपको क्या चूज करना चाहिए आपकी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। तो let us have a discussion कि SBI PO अच्छा है, rrb PO अच्छा है या फिर IBPS PO अच्छा है। इसके बारे में अपन आज पूरी की पूरी डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये समझेंगे कि इनका एग्जाम पैटर्न क्या होता है। एग्जाम पैटर्न देखो, अगर मैं आपसे प्री की बात करती हूँ तो प्री में ना, प्री में आपका जो IBPS और SBI है, इनका सेम पैटर्न होता है। मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग 100 मार्क्स की आती हैं, ठीक है, 30 क्वेश्चन इंग्लिश, 35 35 मैथ्स एंड रीजनिंग। लेकिन rrb की बात करें अगर, तो rrb का पैटर्न थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। यहाँ इंग्लिश नहीं आती है प्री में, यहाँ पर मैथ्स और रीजनिंग आती है 40-40 मार्क्स की। तो इन जनरल लोग कहते हैं, कई बच्चे कहते हैं कि मेरी इंग्लिश थोड़ी वीक है, I can go for RRB। मैं कहूँगी कि हाँ, कुछ गलत नहीं कह रहा हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है, आप ऐसा फील कर रहे हो कि आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं है, कुछ वीक है, you can opt for RRB, कुछ गलत इसमें नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट जब आप लोग rrb का पेपर दोगे तो उसमें आप लोगों को एक ऑप्शन भी मिलता है हिंदी सेलेक्ट करने का, तो हिंदी का आप पेपर दे सकते हो जो बहुत टफ नहीं होती है, वो भी आप चाहो तो अटेम्प्ट कर सकते हो। हाँ, लेकिन पढ़े हुए हो, ऐसा नहीं कि कोई अनाड़ी हिंदी अटेम्प्ट कर रहा है तो वहां टफ लगेगी। खैर, ये तो प्री प्री की बातें हो गई, मेंस को देखते हैं, ठीक है। मेंस भी हमारा rrb PO मेंस का जो पैटर्न होता है वो है। तो rrb PO मेंस का पैटर्न क्या होता है, देखो, रीजनिंग आता है आपका 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स का, जनरल अवेयरनेस होता है 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स का, न्यूमेरिकल एबिलिटी 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स की, इंग्लिश या हिंदी कोई एक आप अटेम्प्ट कर सकते हो अपनी हिसाब से। तो हिंदी ऐसा नहीं कि कभी ना पढ़ाओ, स्टेट लेवल में जैसा आता है उस तरीके की हिंदी आती है, ठीक है, तो उस तरीके से आपको अटेम्प्ट करना होगा। खैर, तो आप यहाँ इंग्लिश या हिंदी में से कुछ एक अटेम्प्ट कर सकते हो, जो 40 क्वेश्चंस होते हैं 40 मार्क्स के। इसके अलावा कंप्यूटर होता है 40 क्वेश्चन ऑफ 20 मार्क्स। टोटल अगर आप देखो तो 200 क्वेश्चंस होते हैं 200 मार्क्स के। इसके अलावा IBPS PO देखिएगा तो IBPS में रीजनिंग और कंप्यूटर 45 मार्क्स, सॉरी 45 क्वेश्चन होते हैं 60 मार्क्स के, इंग्लिश या हिंदी में। इसके लिए आपको टाइम अलॉट किया जाता है 60 मिनट का। इंग्लिश लैंग्वेज इसके सेक्शन ए और बी डिवाइडेड, ये 35 क्वेश्चन होते हैं 40 मार्क्स के और इसका सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में ही आप पेपर दे सकते हो, ठीक है। इसके अलावा जो टाइम अलॉटेड है ये 40 मिनट का है।
डेटा एनालिसिस इंटरप्रिटेशन का सेक्शन ए और बी, नंबर ऑफ क्वेश्चन 35 होते हैं, मैक्सिमम मार्क्स 60 होते हैं और मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन इंग्लिश और हिंदी दोनों होता है, इसके लिए 45 मिनट मिलते हैं। इसके अलावा जनरल इकोनॉमी और banking अवेयरनेस के लिए नंबर ऑफ क्वेश्चन 40 है, मैक्सिमम मार्क्स 40 हैं, ये भी इंग्लिश और हिंदी दोनों में अवेलेबल है, जिसके लिए आपको 35 मिनट मिलते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके 155 होते हैं, मैक्सिमम मार्क्स आपके 200 होते हैं। Medium of examination English Hindi vary करता है। इसके अलावा टाइम अलॉटमेंट आपको 180 मिनट की दी जाती है। इसके अलावा आपका इंग्लिश लैंग्वेज का लेटर राइटिंग और एस्से भी होता है, जिसके लिए आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे 25 मार्क्स के, और इसका मीडियम सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश होगा, हिंदी में नहीं लिख के आ जाना, ठीक है। टाइम अलॉटमेंट 30 मिनट की होगी। टोटल अगर आप देखो number of question 157, maximum marks 225 और टाइम अलॉटमेंट 3 घंटे 30 मिनट की। ये हो गया ibps। अब चलते हैं sbi। SBI देखिएगा, यहां पर आपको रीजनिंग, ये हम मेंस पैटर्न की बात कर रहे हैं, होप आप लोग ये बात जान रहे हो, ठीक है। खैर तो यहाँ देखिए रीजनिंग आपकी 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स का 50 मिनट का। डेटा एनालिसिस इंटरप्रिटेशन 30 क्वेश्चन 50 मार्क्स का 45 मिनट का। जनरल इकोनॉमी banking अवेयरनेस 50 क्वेश्चन 60 मार्क्स का, अभी कुछ चेंजेस हुए थे 45 मिनट में। इंग्लिश लैंग्वेज अगर आप देखो 35 क्वेश्चन 40 मार्क्स का 40 मिनट का। और टोटल अगर आप देखो 155 क्वेश्चन 200 मार्क्स के 3 घंटे। डिस्क्रिप्टिव भी होता है जिसमें आपके दो क्वेश्चन होते हैं 50 मार्क्स के 30 मिनट के लिए। तो ये आप देख सकते हो ऑब्जेक्टिव होता है, फिर आपका डिस्क्रिप्टिव होता है। तो ये तो हमने बातें कर ली कि यहाँ भी कैसे कैसे पैटर्न होता है, कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, ये तो हमने देख लिया। अब जरा हम देखते हैं कि इसके अलावा और क्या क्या होता है। एज लिमिट अगर मैं आपसे बोलती हूँ तो जो rrb PO ऑफिसर स्केल 1 का होता है ये 18 से 30 का होता है साल आ, साल, ठीक है, यानी इस एज वाले से दे सकते हैं। ibps PO के लिए 20 से 30 साल का होता है, sbi PO वालों के लिए 21 से 30 साल। तो ये इनकी एज लिमिट होती है जो कि वैरी करती है, ठीक है। इसके अलावा अब सबसे इंपॉर्टेंट बात हम करेंगे इस जॉब में तीनों में rrb, ibps और sbi में क्या क्या बेनिफिट्स और क्या क्या चैलेंजेस हैं। सबसे पहली बात आती है पोस्टिंग की, कि आपकी पोस्टिंग कहाँ है। देखो अगर आप सोच रहे हो कि आपको अपने घर के आसपास ही रहना है, ठीक है, कहीं दूर दराज नहीं जाना है, आपको कोई सिटी लाइफ से मतलब नहीं है, आप अपने घर के आसपास कहीं भी एडजस्ट कर लोगे, गांव देहात कहीं भी, तो you can opt for RRB। In fact वो एक ही रीजन में रहता है, उसी जगह के आसपास में, उसी स्टेट में आपकी पोस्टिंग हमेशा होगी, उस स्टेट से आप बाहर नहीं जाओगे, तो ये आपका हो जाता है। लेकिन अगर आप sbi या ibps ऑप्ट करते हो तो वो आपको उठाकर कहीं से कहीं भेज सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, आप मध्य प्रदेश के हो, ज़रूरी नहीं आपको एमपी में ही मिले, आप मध्य प्रदेश के हो, आपको तमिलनाडु भी भेजा जा सकता है, और तमिलनाडु में भी शहर गांव कहीं भी। तो सबसे पहली बात आ जाती है पोस्टिंग की।
इनकी पोस्टिंग कहीं भी हो जाती है और rrb की पोस्टिंग आसपास की एरिया में ही रहती है, ज़्यादातर गांव देहात में ही रहती है, लेकिन घर से बहुत दूर नहीं, उसी स्टेट में आसपास, और वो वहीं रहेगा हमेशा, ठीक है, वहां से बाहर नहीं जाना है। जॉब प्रोफाइल, जॉब प्रोफाइल लगभग सेम है तीनों की, जॉब प्रोफाइल में कोई खास डिफरेंस नहीं है। वही जॉब प्रोफाइल आपकी rrb PO, IBPS PO या फिर SBI PO, इन तीनों की जो जॉब प्रोफाइल होती है वो ऑलमोस्ट सेम होती है, वही कार्य, वही सारे काम करने हैं। इसमें एक जो चीज़ अक्सर होती है वो ये होती है कि जो rrb PO होते हैं वो जब जाते हैं तो उनके ब्रांच में कम लोग रहते हैं, कई कई बार वो घुसते हैं ब्रांच मैनेजर बन जाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा बस डिफरेंस होता है, बाकी सब लगभग सेम होता है। अब देखो ibps PO या SBI PO, यहाँ पे आप एंटर करोगे तो धीरे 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 आपको वर्क कल्चर समझाया जाएगा और एक से दो साल तक आप उसको समझते हो। लेकिन rrb PO में आप जैसे जाते हो आप चीज़ों को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेते हो। तो ये rrb PO हो गया। इसके अलावा हम बात करते हैं ग्रोथ की। तो अब ग्रोथ में rrb PO आप देखो, rrb ऑलरेडी स्पॉन्सर्ड बैच होते हैं, बैंक होते हैं, ठीक है, ये सॉरी ऑलरेडी इनका कोई एक स्पॉन्सर बैंक होता है, इनको कोई और स्पॉन्सर कर रहा है, तो यहाँ जो ग्रोथ है वो कहीं ना कहीं आकर के लिमिटेड हो जाती है, बहुत ज़्यादा इनकी ग्रोथ नहीं होगी इन जनरल, ठीक है, कई कई बार लिमिटेड सीट्स होती हैं या आप बहुत चीज़ें कह सकते हो। तो rrb PO की ग्रोथ जो है वो कम है, लेकिन SBI और ibps PO की ग्रोथ कंपैरेटिवली ज़्यादा है। तो अक्सर आप लोग देखोगे कोई एजीएम डीजीएम वगैरह होकर के ibps वगैरह से निकल रहा है। SBI में तो ये देखा गया है कि जनरली जो पीओ से एंटर किए हैं वो चेयरमैन तक पहुंचे हैं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं। तो हाईएस्ट ग्रोथ आपको SBI में ही मिलेगी थ्रू आउट द लाइफ, ठीक है। आप अगर चाहते हो कि आपका जो करियर का पूरा एक ग्रोथ है, एक ग्राफ बहुत अच्छा दिखे और आपको एक अच्छी लैडर चाहिए अपने करियर में ऐसे पहुंचने के लिए, तब तो आपके लिए SBI PO ही बेस्ट है, because rrb PO और IBPS, IBPS is also good but comparatively SBI is best here, ठीक है। जॉब प्रेशर की हम बात करें, देखो जॉब प्रेशर यहाँ पे अगर मैं आपसे बोलूं कि rrb में भी बहुत है, है rrb में, ठीक है। rrb में जैसे अकाउंट्स खोलना, एनपीए रिकवरी, लेकिन जब इधर बात करते हैं ibps या SBI, तो इनके पास में क्रॉस सेलिंग बहुत ज़्यादा बिजनेस हो जाता है, जो ये बैंक्स होते हैं इनका ibps या SBI का, तो इनका जो जॉब प्रेशर होता है बढ़ जाता है। rrb का अपना 10 से 5 से 6 ऐसे जॉब होते हैं, कभी-कभी 7 मान लो, लेकिन जो ibps या SBI वाले बंदे हैं इनका बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ता रहता है। इनफैक्ट ऐसा भी होता है कई कई बार छुट्टियां लेने में दिक्कत आ जाती है। तो अगर आप सोच रहे हो कि आपको जॉब के साथ पढ़ाई करती रहनी है, देन गो फॉर rrb. लेकिन मेन बात अब हम करने वाले हैं सैलरी और अलाउंसेस की।
सैलरी और अलाउंसेस अगर मैं आपसे कहती हूँ तो इन जनरल rrb और ibps का जो सैलरी आता है वो 52-53,000 तक आता है, ठीक है, ये जनरली आता है। लेकिन sbi में अगर मैं आपसे कहती हूँ इंक्लूडिंग द अलाउंसेस सैलरी आपकी 65 से 70 भी आती है। तो अगर आप सोच रहे हो कि हाँ, क्योंकि sbi में बहुत सारे अलाउंसेस हैं, 4-5 तो उनको जाते ही बहुत सारे बेनिफिट्स वगैरह प्रोवाइड किए जाते हैं, काफ़ी चीज़ें, ठीक है। तो ये बहुत एक, अ, sbi के साथ एक बहुत अच्छी चीज़ चलती है, मतलब कि जितने भी पीओ आप कंपेयर कर रहे हो सैलरी अलाउंसेस के बेसिस पे बेस्ट sbi है, ठीक है। पोस्टिंग जॉब प्रोफाइल के बेसिस पे बेस्ट sbi है, ग्रोथ के बेसिस पे भी बेस्ट sbi है। तो यहाँ पे अगर आप सोच रहे हो, हाँ जॉब प्रेशर में मैं आपसे कहूँगी कि थोड़ा प्रेशर वहाँ ज़्यादा है, but in every other aspect SBI PO is much much better. SBI PO को बहुत सारे अलाउंसेस मिलते हैं जो शायद ही कहीं और मिलते होंगे, जैसे कि आप लोग कह सकते हो न्यूज़पेपर के लिए, फर्नीचर्स के लिए, फिर, अ, पेट्रोल के लिए, मेडिकल का बहुत अच्छा उनका इंश्योरेंस पॉलिसी होता है। Overall it is a very lucrative job, बहुत ही बेहतरीन है। तो अब आप लोग सोच सकते हो कि हाँ आपकी क्या चॉइस होगी अगर आपके पास में ऐसी कुछ चीज़ें आती हैं और आपको क्या करना होगा। खैर अगर आपका ड्रीम है SBI PO बनने का, so we are also here with a new batch, achievers batch, जिसका प्राइस शुरू शुरू में सिर्फ और सिर्फ 999 है। तो अगर आप SBI PO की ल्यूक्रेटिव जॉब को चाहते हो अचीव करना, you can join the achievers batch. I hope आपको ये सब बातें अच्छी लगी होंगी, समझदारी लगी होंगी। आप सोचते हो कि मैम क्यों अचीवर्स बैच के लिए कह रही हैं, क्योंकि हमने अभी से अचीवर्स बैच शुरू कर दिया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का ड्रीम होता है to be a SBI PO, तो वो अगर चाहते हैं उस ड्रीम को फुलफिल करना, वो उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। Mock test, Hindi English language में आपकी क्लासेस, फिर आपको सारी DPPs वगैरह सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा। और डेली ऐसी क्लास की टाइमिंग है जहाँ पे क्ला-, अ, कॉलेज गोइंग और जो भी वर्क कर रहे हैं या वर्किंग है सबके लिए ओके है। खैर, सो आई होप आपको इस वीडियो में काफ़ी चीज़ें सही लगी होंगी, समझ आई होंगी, आपका जो बेसिस है कंपैरिजन का वो थोड़ा क्लियर हुआ होगा। ऐसी और भी इंपॉर्टेंट बातों को लेकर हम बातें करते रहेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेकर बातें करते रहेंगे। Till then have a great day ahead. जय हिंद, जय Bharat, God bless you, I love you, bye bye.